युहन्ना की प्रकाशित वाक्य अध्याए ए येशु मसी का प्रकाशित वाक्य जो उसे परमेश्वर ने इसलिए दिया कि अपने दासों को वे बातें जिनका शिग्र होना अवश्य है दिखाएं उसने अपने स्वर्ग दूत को भेज कर उसके द्वारा अपने दास युहन्ना को बताया जिसने परमेश्वर के वचन और येशु मसीह की गवाही अर्थार्थ जो कुछ उसने देखा था उसकी गवाही दी धन्य है वे जो इस भविश्य द्वानी के वचन को पढ़ता है और वे जो सुनते हैं और इसमें लिखी हुई बातों को मानते हैं क्योंकि समय निकट आया है युहन्ना की ओर से आसिया की साथ कलिसियाओं के नाम उसकी ओर से जो है और जो था और जो आने वाला है और उन साथ आत्माओं के ओर से जो उसके सिंगासन के सामने हैं और येश्यू मसीह की ओर से जो विश्वास युग साक्षी और मरे हुओं में से जी उठने वालों में पहिलाटा और प्रिथी के राजाओं का हाकिम है तुम्हें अनुग गहे और शान्ती मिलती रहे जो हम से प्रेम रखता है और जिसने अपने लोहू के द्वारा हमें पापों से छुडाया है और हमें एक राज्य और अपने पिता परमेश्वर के लिए याजक भी बना दिया उसी की महिमा और पराक्रम युगान युग रहे आमीन देखो वे बादनों के साथ आने वाला है और हर एक आँख उसे देखे वरन जिनोंने उसे बेधा था वे भी उसे देखेंगे और प्रिथी के सारे खुल उसके तारों चाती पीटेंगे हाँ आमीन प्रहु परमेश्वर वो जो है और जो था और जो आने वाला है जो सर्व शक्ति मान है ये कहता है के मैं ही अलफा और उमेगा हूँ मैं योहन्ना जो तुम्हारा भाई और यिश्व के कलेश और राज्य और धीरज में तुम्हारा सहभागी हूँ परमेश्वर के वचन और यिश्व की गवाही के कारण पत्मुस नाम टापू में था मैं प्रभू के दिन आत्मा में आ गया और अपने पीछे तुरही कासा बड़ा शक्त ये कहते सुना जो कुछ तु देखता है उसे पुस्तक में लिख कर सातों कलीसियाओं के पास भेड़ दे अर्थात इफिसुस और समुर्ना और पिर्गमुन और थुआतीरा और सर्दीस और फिल्दिल्फिया और लौदीकिया के पास और मैंने उसे जो मुझसे बोल रहा था देखने के लिए अपना मुँ भेरा और पीछे घूम कर मैंने सोने की साथ दीवटें देखी और उन दीवटों के बीच में मनुष्य के पुत्य सरीखे एक पुरुष को देखा जो पाउं तक कावस्तर पहिए और च्छाती पर सुनेला पटुका बांधे हुए था उसके सिर और बाल श्वेइत उन वरन पाले के से उच्छल थे और उसकी आँखे आग की जौला की नाई थी और उसके पाउं उत्तम पीतल के समान थे जो मानों भट्टी में तपाए गए हो और उसका शब बहुत जल के शब की नाई था और वो अपने दाहीने हाथ में साथ तारे लिये हुए था और उसके मुक से चोखी दोधारी तलवार निकलती थी और उसका मुँ ऐसा प्रजुलित था जैसा सूर्य करी धूप के समय चबकता है जब मैंने उसे देखा तो उसके पैरों पर मुर्दा सागे पड़ा और उसने मुझ पर अपना दाहीना हाथ रख कर ये का कि मत डर मैं प्रथम और अंतिव और जीवता हूँ मैं मर गया था और अब देख मैं युगान युप जीवता हूँ और मृत्यू और अधुलोग की कुझियां मेरे ही पास देए इसलिए जो बातें तूने देखी हैं और जो बातें हो रही हैं और जो इसके बाद होने वाली हैं उन सब को लिख ली अर्थात उन साथ तारों का भेद जिन्हें तूने मेरे दहिने हाथ में देखा था और उन साथ सोने की दीवटों का भेद वे साथ तारे साथों कलीसियाओं के दूद हैं और वे साथ दीवट साथ कलीसियाएं हैं अध्याए दो इफिसुस की कलीसिया के दूद को ये लिख जो साथों तारे अपने दहिने हाथ में लिए हुए हैं और सोने की साथों दीवटों के बीच में फिरता है वो ये कहता है कि मैं तेरे काम और परिश्रम और तेरा धीरज जानता हूँ और ये भी कि तू बुरे लोगों को तो देख नहीं सकता और जो अपने आपको प्रेरित कहते हैं और है नहीं उन्हें तूने परक कर जूटा पाया और तू धीरज धरता है और मेरे नाम के लिए दुख उठाते उठाते धका नहीं पर मुझे तेरे विरुद्ध ये कहना है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है सो चेत कर कि तू कहां से गिरा है और मन भिरा और पहले के समान काम कर यदि तू मन न फिराएगा तो मैं तेरे पास आकर तेरी दीवट को उस थान से हटा दूँगा पर हां तुझ में ये बात तो है कि तू निकुलईयों के कामों से घ्रिणा करता है जिन से मैं भी घ्रिणा करता हूँ जिसके कान हों वो सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जय पाए मैं उसे उस जीवन के पेड में से जो परमिश्वर के स्वर्ग लोक में है फल खाने को दूँगा और समुर्ना की कलीसिया के दूद को ये लिक जो प्रथम और अंतिम है जो मर गया था और अब जीवित हो गया है वो ये कहता है कि मैं तेरे कलेश और दरिद्रता को जानता हूँ परंतु तू धनी है और जो लोग अपने आपको यहूदी कहते हैं और है नहीं पर शैतान की सभा है उनकी निंदा को भी जानता हूँ जो दुख तुझको जेलने होंगे उनसे मत ड़न क्योंकि देखो शैतान तुम में से कितनो को जेल खाने में डालने पर है ताकि तुम पर्खे जाओ और तुम्हें दस दिन तक कलेश उठाना होगा प्राण देने तक विश्वासी रह तो मैं तुझे जीवन का मुक्ट दूँगा जिसके कान हों वो सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जय पाए उसको दूसरी मृत्यु से हानी न पहुँचेगी और पिरगमुन की कलीसिया के दूद को ये लिख जिसके पास दो धारी और चोखी तलवार है वो ये कहता है कि मैं ये तो जानता हूँ कि तू वहां रहता है जहां शैतान का सिंहासन है और मेरे नाम पर स्थिर रहता है और मुझ पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा जिनमें मेरा विश्वास योग्य साक्षी अन्तिपास तुम में उस थान पर घात किया गया जहां शैतान रहता है पर मुझे तेरे विरुद बाते कहनी है तो कि तेरे यहां कितने तो ऐसे है जो विलाम की शिक्षा को मानते है जिसने बालाग को इस्राइलियों के आगे ठो कोकर का कारण रखना सिखाया कि वे मूरतों के बलिदान खाएं और वे विचार करें वैसे ही तेरे यहां कितने तो ऐसे हैं जो निगुलाईयों की शिक्षा को मानते हैं सो मन फिरा नहीं तो मैं तेरे पास शिग्र ही आकर अपने मुख की तलवार से उनके साथ लडूँग जिसके कान हूँ वो सुन ले के आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जय पाए उसको मैं गुप्त मन्ना में से दूँगा और उसे एक श्वेद पत्थर भी दूँगा और उस पत्थर पर एक नाम दिखा हुआ होगा जिसे उसके पाने वाले के सिवाए और कोई न जाने का और थुआ तीरा की कलीसिया के दूद को ये लिख परमेश्वर का पुत्र जिसकी आँखे आग की जौला की नाई और जिसके पाउ उत्तम पीतल के समान हैं ये कहता है कि मैं तेरे कामों और प्रेम और विश्वास और सेवा और धीरज को जानता हूँ और ये भी कि तेरे पिछले काम पहिलों से बढ़कर है पर मुझे तेरे विरुद्ध ये कहना है कि तू उस त्री इजे बेल को रहने देता है जो अपने आपको भविश्य द्वक्तिन कहती है और मेरे दासों को विविचार करने और मूरतों के आगे के बलिदान खाना सिकला कर भरमाती है मैंने उसको मन फिराने के लिए अवसर दिया पर वो अपने विविचार से मन फिराना नहीं चाहती देख मैं उसे खाट पर डालता हूँ और जो उसके साथ वे विविचार करते हैं यदि वे भी उसके से कामों से मन न फिराएंगे तो उन्हें बड़े कलेश में डालूगा और मैं उसके बच्चों को मार डालूगा और तब सब कलिसियाएं जान लेंगी कि हिर्दे और मन का परखने वाला मैं ही हूँ और मैं तुम में से हर एक को उसके कामों के अनुसार बदला दूँगा पर तुम थुआ तीरा के बाकी लोगों से जितने इस शिक्षा को नहीं मानते और उन बातों को जिन्हें शैतान की गहरी बातें कहते हैं नहीं जानते ये कहता हूँ कि मैं तुम पर और बोज न डालूँ पर हाँ जो तुम्हारे पास है उसको मेरे आने तक ठामे रहो जो जय पाए और मेरे कामों के अनुसार अंत तक करता रहे मैं उसे जात जाती के लोगों पर अधिकार दूँगा और वो लोहे का राज दंड दिये हुए उन पर राज्य करेगा जिस प्रकार कुम्हार के मिट्टी के बरतन चकना जूर हो जागे हैं जैसे कि मैंने भी ऐसा ही अधिकार अपने पिदा से पाया है और मैं उसे भोर का तारा दूँगा जिसके कान हूँ वो सुन ले के आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है और सरदीस की कलीसिया के दूद को ये लिख जिसके पास परमेश्वर की साथ आत्माएं और साथ तारे हैं वो कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तु जीवता तो कहलाता है पर है मरा हुआ जागरत रहे और उन वस्तूओं को जो बाकी रह गई है और जो मिठने को थी उन्हें द्रिड़ कर तुकि मैंने तेरे किसी काम को अपने परमेश्वर के निकट पूरा नहीं पाया सुचेत कर कि तुने किस रीती से शिक्षा प्राप्त की और सुनी थी और उसमें बना रह और मन फिरा और यदि तू जागरत न रहेगा तो मैं चोर की नाई आ जाओंगा और तू कदा भी न जान सकेगा कि मैं किस घड़ी तुझ पर आ पड़ूँगा पर हां सरदीस में तेरे यहां कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने अपने वस्त्र अशुद्ध नहीं किये विश्वेत वस्त्र पहिने हुए मेरे साथ खूमेंगे क्योंकि वे इस योग्य हैं जो जय पाए उसे इसी प्रकार श्वेत वस्त्र पहिनाया जाएगा और मैं उसका नाम जीवन की पुस्तक में से किसी वीति से न काटूँगा पर उसका नाम अपने पिता और उसके स्वर्ग दूतों के सामने मान लूँगा जिसके कान हूँ वो सुन ले के आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है और फिले दिल्फिया की कलीसिया के दूद को ये लिख जो पवित्र और सत्य है और जो दाओद की कुंजी रखता है जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और बंद किये हुए को कोई खोल नहीं सकता वो ये कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ देख मैंने तेरे सामने एक द्वार खोल रखा है जिसे कोई बंद नहीं कर सकता कि तेरी सामर्थ थोड़ी सी है और तूने मेरे वचन का पालन किया है और मेरे नाम का इनकार नहीं किया देख मैं शैतान के उन सभावालों को तेरे वश में कर दूँगा जो यहूदी बन बैठे हैं पर है नहीं वरन जूट बोलते हैं देख मैं ऐसा करूँगा कि वे आकर तेरे चरणों में दंदवत करेंगे और ये जान लेंगे कि मैंने तुझसे प्रेम रखा है तूने मेरे धीरज के वचन को थामा है इसलिए मैं भी तुझे परिक्षा के उस समय बचा रखोंगा जो प्रित्वी पर रहने वालों के परखने के लिए सारे संसार पर आने वाला है मैं शिग्र ही आने वाला हूँ जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह कि कोई तेरा मुकुट छीन न ले जो जय पाई उसे मैं अपने परमेश्वर के मंदिर में एक खंबा बनाऊंगा और वो फिर कभी बाहर न निकलेगा और मैं अपने परमेश्वर का नाम और अपने परमेश्वर के नगर अर्थात नए यरुशलेम का नाम जो मेरे परमेश्वर के पास से स्वर्ग पर से उतरने वाला है और अपना निया नाम उस पर लिखूंगा जिसके कान हूँ वो सुन ले के आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है और लोदीग्या की कलीसिया के दूद को ये लिख जो आमीन और विश्वास योग्य और सच्चा गवा है और परमेश्वर की स्रिष्टी का मूल कारण वो ये कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तू न तो थंडा है और न गर्म भला होता कि तू थंडा या गर्म होता सो इसलिए कि तू गुन गुना है और न थंडा है और न गर्म मैं तुझे अपनी मुँ में से उगलने पर हूँ तु जो कहता है कि मैं धनी हूँ और धन्वान हो गया हूँ और मुझे किसी वस्तु की घटी नहीं और ये नहीं जानता कि तु अभागा और दुच्छ और कंगाल और अंदा और नंगा है इसलिए मैं तुझे सम्मती देता हूँ कि आग में ताया हुआ सोना मुझे से मोल ले कि धनी हो जाए और श्वेत वस्त्र ले ले कि पहिन कर तुझे अपने नंगेपन की लज्जा न हो और अपनी आँखों में लगाने के लिए सुर्मा ले कि तु देखने लगे मैं जिन जिन से फ्रीती रखता हूँ उन सब को उलाहना और ताड़ना देता हूँ इसलिए सरगर्म हो और मन फिरा देख मैं द्वार पर खड़ा हुआ खट-कटाता हूँ यदि कोई मेरा शब्द सुनकर द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूँगा और वो मेरे साथ जो जय पाए मैं उसे अपने साथ अपने सिंहासन पर बैठाओंगा जैसा मैं भी जय पाकर अपने पिता के साथ उसके सिंहासन पर बैठ गया जिसके कान हूँ वो सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है इन बातों के बाद जो मैंने द्रिष्टी की तो क्या देखता हूँ कि स्वर्ग में एक द्वार खुला हुआ है और जिसको मैंने पहले तुरही के से शब्द से अपने साथ बाते करते सुना था वही कहता है कि यहां उपर आजा मैं वे बाते तुझे दिखाऊंगा जिनका इन बातों के बाद पुरा होना अवस्य है और तुरंत मैं आत्मा में आ गया और क्या देखता हूँ कि एक सिहासन स्वर्ग में धरा है और उस सिहासन पर कोई बैठा है और जो उस पर बैठा है वो यशब और मानिक सा दिखाई पड़ता है और उस सिहासन के चारों और मरकत सा एक मेग धनुष दिखाई देता है और उस सिहासन के चारों और चौबीस सिहासन है और इन सिहासनों पर चौबीस प्राचीं श्वीत वस्त्र पहने हुए बैठे हैं और उनके सिरों पर सुने की मुकट है और उस सिहासन में से बिजलियां और कर्चन डिकलते हैं और सिहासन के सामने आग के साथ टीपक जड़े ये परमेश्वर के साथ आत्माए है और उस सिहासन के सामने मानों बिल्लावर के समान काच कासा समुद्र है और सिहासन के बीच में और सिहासन के चारों और चार प्राणी है जिनके आगे पीछे आखे ही आखे है पहला प्राणी सिह के समान है और दूसरा प्राणी बचड़ी के समान है तीसरा प्राणी का मुँ मनुष्य का सा है और चाथा प्राणी उड़ते हुए उकाब के सबान है और चारों प्राणियों के छे छे पंक हैं और चारों ओर और भीतर आखें ही आखें हैं और वे रात दिन बिना विश्राम लिए ये कहते रहते हैं के पवेत्र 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 प्रभू परमेश्वर सर्व शक्तिबान जो था और जो है और जो आने वाला है और जब वे प्राणी उसकी जो सिहासन पर बैठा है और जो युगाउन युग जीवता है महिमा और आदर और धन्यवाद करेंगे तब चौविसों प्राचीन सिहासन पर बैठने वाले के सामने फिर पड़ेंगे और उसे जो युगाउन उ युग जीरता है प्रणाम करेंगे और अपने अपने मुकुष सिहासन के सामने ये कहते हुए डाल देंगे कि हे हमारे प्रभू और पर्मेशु तू ही भहिमाद और आदर और सामर के युग है क्योंकि तू ही ने सब वस्तुआं सिर्जी और वे तेरी ही इच्छा से थी और सिर्जी गई अध्याए पांच और जो सिहासन पर बैठा था मैंने उसके दाहिने हाथ में एक पुष्टक देखी जो भीतर और बाहर लिखी हुई थी और वो साथ मोहर लगा कर बंद की गई थी फिर मैंने एक बलवंत स्वग दूत को देखा जो उचे शब्द से ये प्रचार करता था कि इस पुष्टक के खोलने और उसकी मोहरे तोड़ने योग ये कौन है और ना सुर्ग में ना पृत्वी पर ना पृत्वी के नीचे कोई उस पुष्टक को खोलने या उस पर दृष्टी डालने की योग निकला और मैं फूट फूट कर रोने लगा क्योंकि उस पुष्टक को खोलने या उस पर दृष्टी करने की योग कोई ना मिला तब उन प्राचीनों में से एक ने मुझसे कहा मत रो देख यहुदा की गोतर का वो से जो दावत का मूल है उस पुस्तक को खोलने और उसकी सातों महरे तोड़ने के लिए जैवंत हुआ है और मैंने उस सिहासन और चारों प्राणियों और उन प्राचीनों के बीच में मानों एक बद किया हुआ मेमना खड़ा देखा उसके साथ सीन और साथ आँखे थी ये परमेश्वर की सातों आत्माएं हैं जो सारी पृत्विपर भीजी गई है उसने आकर उसके दहिने हाथ से जो सिहासन पर बैठा था वो पुस्तक ले ली और जब उसने पुस्तक ले ली तो वे चारों प्राणियों और चौविसों प्राचीन उस मेमने के सामने गिर पड़े और हर एक के हाथ में वीना और धूप से भरे हुए सोने के कटोरे थे ये तो पवित्र लोगों की प्राण्थनाएं हैं और वे ये नया गीत गाने लगे के तो इस पुस्तक के लेने और उसकी महर खोरने के योग है क्योंकि तुने वध होकर अपने लहू से हर एक कुल और धाशा और लोग और जाती में से परमेशर के लिए लोगों को मोल लिया है और उन्हें हमारे परमेशल के लिए एक राज्य और याज़क बनाया और विपर्थी पर राज्य करते हैं जब हैने देखा तो उस सिहासन और उन प्राणियों और उन प्राचियों की चारों ओर बहुत से स्वर्ग दूत का शब्द से जिनकी कृती लाखों और करोडों की थी वे उचे शब्द से कहते थे कि वध किया हुआ मेम नहीं सामर्थ और थन और ग्यान और शक्ति और आदर और महिमा और धन्यवाद के योगे फिर मैंने स्वर्ग में और प्रित्वी बाद और प्रित्वी के नीची और सबुद्र की सब स्रेजी हुई वश्वाद के और सब कुछ को जो उन में है ये कहते सुना कि जो सिहासन पर बैठा है उसका और मेमने का धन्यवाद और आदर और महिमा और राचिये युगोन युग रहे और चारो प्राणियों ने आमीन कहा और प्राचीरों ने गिरकर तंडवत किया अध्याए चै फिर मैंने देखा कि मेमने ने उन साथ मोहरों में से एक को खोला और उन चारों प्राणियों में से एक का कर्जन कासा शब सुना कि और मैंने द्रिष्टी की और देखा एक श्वेट घोड़ा है और उसका सवार धनुश लिये हुए है और उसे एक मुकुट दिया गया और वो जै करता हुआ निकला कि और भी जै प्राप्त करें जब उसने दूसरी मोहर खोली तो मैंने दूसरे पराणि को ये कहते सुना कि फिर एक और घोड़ा निकला जो लाल रंका था उसके सवार को ये अधिकार दिया गया कि प्रित्वी पर से मेल उठा ले ताकि लोग एक दूसरे को बद करें और उसे एक बड़ी दलवार दी गया जब उसने तीसरी मोहर खोली तो मैंने तीसरे प्राणि को ये कहते सुना कि और मैंने दृष्टी की और देखो एक काला धोड़ा है और उसके सवार के हाथ में एक तराजू है और मैंने उन चारों प्राणियों के बीच में से एक शब्ड ये कहते सुना कि तीनार का सेर भड़ के भी और तीनार का तीन सेर जब और देखो और दाक रस की हानी न करना जब उसने चारों थी बहुर थोली तो मैंने चारों प्राणियों का शब्ड ये कहते सुना कि और मैंने दृष्टी की और देखो एक पीला सा खोड़ा है और उसके सवार का नाम मृत्यों है और अधों लोग उसके पीछे बीचे और उन्हें प्रिथ्वी की एक चौथाई पर ये अधिकार दिया गया कि तलवार और अकाल और मरी और प्रिथ्वी के वन पश्वू के द्वारा लोगों को मार दाले जब उसने पाँचवी मोहर खुली तो मैंने वेदी के नीचे उनके प्राणों को देखा जो परमेश्वर के वचन के कारण और उस गवाही के कारण जो उन्होंने दी थी बद किये गए थे और उन्होंने बड़े शब्द से पुकार कर कहा हे स्वामी हे पवित्र और हे सत्य तू कब तक नयाए न करेगा और प्रिथ्वी के रहने वालों से हमारे लोहू का पल्टा कब तक न लेगा और उनमें से हर एक को श्वेईत वस्त्र दिया गया और उनसे कहा गया कि कि और थोड़ी देर तक विशान करो जब तक कि तुम्हारे संगिदास और भाई जो तुम्हारी नाई वत होने वाले हैं उनकी भी गिनदी पूरी ना हो ले जब उसमें छट्री मोहर खोड़ी तो मैंने देखा कि एक बड़ा भूई डोर हुआ और सूर्य कमर की नए काना वो पूरा जंद्रमा लुहू का साथ और आकाश के तारे पृत्वी पर ऐसे गिर पड़े जैसे पड़ी आधी से हिलकर अंजीर के बेड़ में से कच्चे पूर जड़ते हैं और आकाश ऐसा सरक गया जैसा पत्र लपेटने से सरक जाता है और हर एक पहार और टापू अपने अपने स्थान से टल गया और पृत्वी के राजा और प्रधान और सरदार और धनवान और सामर्थी लोग और हर एक दास और हर एक स्वतंत पहाडों की थोहों में और चटानों में जा चुए और पहाडों और चटानों से कहने लगे के हम पर गिर पड़ो और हमें उसके मूँ से जो सिंहासन पर पैटा है और मेंने के पुकॉप से जिपा लो योगी मेंने के पुकॉप का भयारत दिन्हा पहुचा है हम कौन पह सकता है अध्याय साथ इसके बाद मैंने पृत्वी के चारों कोनों पर चार स्वर्ग दूद खड़े देखे वे पृत्वी की चारों हवाओं को थामे हुए थे ताकि पृत्वी या समुद्र या किसी पेड़ पर हवा ना चले फिर मैंने एक और स्वर्ग दूद को जीवते परमेश्वर की मुहर लिये हुए पूरब से उपर की ओर आते देखा उसने उन चारों स्वर्ग दूदों से जिन्हें पृत्वी और समुद्र की हानी करने का अधिकार दिया गया था उचे शब्द से पुकार कर कहा जब तक हम अपने परमेश्वर के दासों के माथे पर मुहर न लगा दें तब तक पृत्वी और समुद्र और पेड़ों को हानी न पहुँचाना और जिन्पर मुहर दी गई मैंने उनकी गिंती सुनी कि इस्राइल की संतानों के सब गोत्रों में से एक लाख चौालिस हजार पर मुहर दी गई यहूदा के गोत्र से बारह हजार पर मुहर दी गई रुबेन के गोत्र में से बारह हजार पर गाद के गोत्र में से बारह हजार पर आशेर के गोत्र में से बारह हजार पर नप्ताली के गोत्र में से बारह हजार पर मनशिख के गोत्र में से बारह हजार पर शमाउन के गोत्र में से बारह हजार पर लेवी के गोत्र में से बारह हजार पर इस साकार के कोत्र में से बारह हजार पर जबूलून के कोत्र में से बारह हजार पर यूसफ के कोत्र में से बारह हजार पर और बिन्यामीन के कोत्र में से बारह हजार पर बहर दी गई इसके बाद मैंने दृष्टी की और देखो हर एक जाती और कुल और लोग और भाशा में से एक ऐसी बड़ी भीड जिसे कोई गिन नहीं सकता था श्वेई तवस्त्र पहने और अपने हाथों में खजूर की डालियां लिये हुए सिहासन के सामने और मेमने के सामने खड़ी है वो बड़े शब्द से पुकार कर कहती है कि उध्धार के लिए हमारे परमेश्वर का जो सिहासन पर बैठा है और मेमने का जैजैकार हो सारे स्वर्गदू उस सिहासन और प्राचीनों और चारो प्रानियों के चारो ओर खड़े फिर विस्यासन के सामने मूँ के बल किरबड़ और परमेश्वर को दंडवत करके कहा आमीन हमारे परमेश्वर के स्तुति और महिमा और क्यान और धन्यवान और आदर और सामर्थ और शक्ति युगान युग बनी रहे आमीन इस पर प्राजीनों में से एक ने मुझसे कहा यह श्वेट वस्त्र पहने हुए कौन है वे कहां से आये है मैंने उससे कहा है स्वामी तू ही जानता है उसने मुझसे कहा ये वे हैं जो उस बड़े कलेश में से निकल कर आएं इन्हों ने अपने वस्त मेमने के लहू में धोकर श्रेट किये इसी कारण वे परवेश्चर के सहासन के सामने हैं और उसके मंदिर में दिन रात उसकी सेवा करते हैं और जो सहासन पर बैठा है वो उनके उपत अपना तंबू तानेगा वे फिर भूके और प्यासे ना होंगे पर ना उन पर धूप ना कोई तबन पड़ेगी क्योंकि मेरना जो सिहासन के बीच में है उनकी रखवानी करेगा और उन्हें जीवन रूपी जलकी श्रोतों के पास लिजाय करेगा और परमेश्वर उनकी आखों से सब आशों पोच डा देगा जब उसने सातवी मोहर खोली तो स्वर्ग में आध घड़ी तक सन्नाटा चा गया मैंने उन सातों स्वर्ग दूतों को जो परमेश्वर के सामने खड़े रहते हैं देखा और उन्हें सात तुर्या दी गई फिर एक आव स्वर्ग दूत सोने का धूप दान लिये हुए आया और वेदी के निकट खड़ा हुआ और उसको बहुत धूप दिया गया कि सब पवित्र लोगों की प्रार्थनाओं के साथ उस सोन हली वेदी पर जो सिहासन के सामने है चड़ा ही और उस धूप का धूआ पवित्र लोगों की प्रार्थनाओं सहित स्वर्ग दूद के हाथ से परमिश्वर के सामने पहुँच गया और स्वर्ग दूद ने धूप दान लेकर उसमें वेदी की आग भरी और प्रिथी पर डाल दे और गर्जन और शब्द और बिजलियां और भूई डोल होने लगा और वे सातों स्वर्ग दूद जिनके पास सात तुर्यां थी फूखने को तैयार हुए पहले स्वर्ग दूद ने तुर्हे फूब अर लोहों से मिले हुए ओले और आग उतबड़ और प्रिथी पर डाले गए और प्रिथी की एक तिहाई जल गया और पेडों की एक तिहाई चल गए और सब हरी घास भी जल गए और दूसरी स्वर्ग दूत ने तो देख उंकी तो मानो आग सा जलता हुआ एक बड़ा पहाड समुद्र में डाला गए और समुद्र का एक तिहाई लोहू हो गया और समुद्र की एक तिहाई स्रिजी हुई वस्तुएं जो सजीव थी मर गई और एक तिहाई जहास नाश हो गए और तीसरी स्वर्ग दूत ने तुरही फूखी और एक बड़ा तारा जो मशाल की नाई चलता था स्वर्ग से टूटा और नदियों की एक तिहाई पर और पानी के स्वर्टों पर आ पड़ा और उस तारे का नाम नाग दौना कहलाता है और एक तिहाई पानी नाग दौना सा कड़वा हो गया और बहुतेरे मनुष्य उस पानी के कड़वे हो जाने से मर गए और चौथे स्वर्ग दूट ने तुरही भूकी और सूर्य की एक तिहाई और चांद की एक तिहाई और तारों की एक तिहाई पर आपति आई यहां तक कि उनका एक तिहाई अंग अधेरा हो गया और दिन की एक तिहाई में उजाला ना रहा और वैसे ही रात में भी और जब मैंने फिर देखा तो आखाश के बीच में एक उकाओ को उड़ते और उचे शब्द से ही कहते सुना की उन तीन स्वर्गदूतों की तुरही के शब्दों के कारण जिनका फूखना भी बाकी है पृत्वी के रहने वालों पर हाई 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 अध्याए नौ और जब पांच्वी स्वर्गदूत ने तुरही फूखी तो मैंने स्वर्ग से पृत्वी पर एक तारा गिरता हुआ देखा और उसे अथाहा कुंड की कुंजी दी गई और उसने अथाहा कुंड को खोला और कुंड में से बड़ी भट्टी का सा धुआ उठा और कुंड के धुएं से सूर्य और वायू अंधियाई हो गई और उस धुएं में से पृत्वी पर तिड्डिया निकली और उन्हें पृत्वी के बिच्चू की सी शक्ति दी गई और उन्हें से कहा गया कि नपृत्वी की खास को ना किसी हरयाली को ना किसी बेड को हानी पहुचाव केवल उन मनुष्यों को जिनके माथे पर परमेश्वर की मुहर नहीं है और उन्हें मार डालने का तो नहीं पर पांच महिने तक लोगों को पीड़ा देने का अधिकार दिय उनकी पीड़ा ऐसी जी जैसे पिच्छू के टंक माने से मनुष्य को होती है उन दिनों में मनुष्य मृत्यों को ढूंडेंगे और ना पाएंगे और मरने की लालसा करेंगे और मृत्यों उनसे भागेगी और उन टिड्डियों के आगार लड़ाई के लिए तैयार किये हुए खोड़ों के से थे और उनके सिरों पर मानों सोनी के मुकुट थे और उनके मुण मनुष्यों के से थे और उनके बात स्त्रियों के से और दात सिहों के से थे और वे लोहे किसी जिलम पहने थे और उनके पंखों का शब्द ऐसा था जैसा रथों और बहुत से घोड़ों का जो लड़ाई में दाड़ते हूं और उनकी पूँच बिच्छों किसी थी और उनमें डंक थे और उन्हें पांच महिने तक मनुश्यों को दुख पहुचाने की जो सामर्थ थी वो उनकी पूँचों में थी अथा कुंड का दूद उन पर राजा था उसका नाम इब्रानी में अब्डौन और यूनानी में अपुल योन है पहली विपत्ती बीथ चुकी देखो अब इसके बाद दो विपत्तियां और होने वाली है और जब छट्वी स्वर्ग दूद ने तुरही भूपी तो जो सोने की वेधी परमेश्वर के सामने है उसके सींगों में से मैंने ऐसा शब्द सुना मानो कुई छटवे स्वर्ध दूद से जिसके पास तुरही थी कह रहा है कि उन चार स्वर्ध दूदों को जो बड़ी नदी फुराद के पास बधे हुए हैं खोल दे और वे चारों दूद खोल दिये गए जो उस घड़ी और दिन और महिने और वर्ष के लिए मनश्यों की एक दिहाई के मार डालने को तैयार किये लेए और फूजों के सवारों के गिनती तीस करोर थी मैंने उनकी गिनती सुनी और मुझे इस तर्षन में खोड़े और उनके ऐसी सवार दिखाई दिये जिनकी छिल में आग और धुम्र कांथ और गंधत की सी थी और उन घोडों के सिर सिहों के सिरों जैसे थी और उनके मूँ से आग और धुवा और कंधक निकलती थी इन तीनों मैयों अर्थार्थ आग और धुवे और कंधक से जो उसके मूँ से निकलती थी मनुष्यों की एक तिहाई मार डाली गई क्योंकि उन घोडों की सामर्थ उसके मुह और उनकी पूछों में थी इसलिए कि उनकी पूछें सापों किसी थी और उन पूछों के सिर भी थे और इन ही से वे पीड़ा पहुँचाते थे और बाकी मनुश्यों ने जो उन मरियों से ना मरे थे अपने हाथों के कामों से मन ना फिराया के दुष्टात्माओं की और सोने और चांदी और पीतल और पत्थर और काठ की मूर्तों की पूजा ना करे जो न देख न सुन न चल सकती हैं और जो खोन और टोना और वेविचार और चोरियां उन्होंने की थी उनसे मन ना फिराया अध्याय दस फिर मैंने एक और बली स्वर्ग दूद को बादल ओडे हुए स्वर्ग से उतरते देखा उसके सिर पर मेग धनुष्था और उसका मूँ सूरिय कासा और उसके पाउं आग के खंभे के से थे और उसके हाथ में एक छोटी से खुली हुए पुस्ता थी उसने अपना दाहिना पाउं समुद्र पर और पाया प्रजी पर रख और ऐसे बड़े शब्द से चिलाया जैसा सीह गरचता है और जब वह चिलाया तो गरजन के साथ शब्द सुनाई दिये और जब सातों गरजन के शब्द सुनाई दे चुके तो मैं लिखने पर था और मैंने स्वर्ग से ये शब्द सुना कि जो बातें गरजन के उन साथ शब्दों से सुनी है उन्हें गुप्तरक और मतलिक और जिस स्वर्ग दूत को मैंने समुद्र और प्रित्वी पर खड़े देखा था उसने अपना दाहिना हाथ सुर्ग की ओर उठाया और जो युगान युग जीवता रहेगा और जिसने स्वयम को और जो कुछ उसमें है और प्रित्वी को और जो कुछ उसमें है और समुद्र को और जो कुछ उसमें है स्रिजा उसी की शपत खाकर कहा अब तो और देर न होगी वरन सात्वे स्वर्ग दूत के शब्द देने के दिनों में जब वो तुरही भूंकने पर होगा तो परमेश्वर का गुप्त मनोरत उस्तु समाचार की अनुसार जो उसमें अपने दास भविश्वत वक्ताओं को दिया पूरा होगा और जिस शब्द करने वालों को मैंने सुर्ग से बोलते सुना था वे फिर मेरे साथ बाते करने लगा के जह जो स्वर्ग दूत समुत्र और पृत्वी पर खड़ा है उसके हाथ में की खुली हुई पुस्तक ले ले और मैंने सुर्ग दूत के पास जाकर कहा ये छोटी पुस्तक मुझे दें और उसने मुझसे कहा ले इसे खा जा और ये तेरा पेट कड़वा तो करेगी पर तेरे मूँ में मधूसी मीठी लगे सो मैं वो छोटी पुस्तक उस स्वर्ग दूत के हाथ से लेकर खा गया वो मेरे मूँ में मधूसी मीठी तो लगी पर जब मैं उसे खा गया तो मेरा पेट कड़वा हो गया तब मुझसे ये कहा गया के तुझे बहुत से दोगों और जातियों और भाशाओं और राजाओं पर फिर भविश्चित्वानी करनी होगी अध्याए ग्यारे और मुझे लगी के समान एक सरकंडा दिया गया और किसी ने कहा उठ परमेश्वर के मंदिर और वेदी और उस पर जन करने वालों को नाप ले और मंदिर के वाहर का अंगर छोड़ दे उसे मतनाद क्योंकि वो अन जातियों को दिला गया है और वे पमित्र नगर को 42 महीने तक भूँदेंगे और मैं अपने दो गवाहों को ये अथिकार दूँगा कि टा टोड़े हुए 1260 दिन तक भविश्यत्वानी करे ये वे ही जैतून के दो पेड और दो दिवट हैं जो प्रित्वी के प्रभू सामने खड़े रहते हैं और यदि कोई उनको हानी पहुचाना चाहता है तो उनके मुँ से आग निकल कर उनके बैरियों को भस्व करती है और यदि कोई उनको हानी पहुचाना चाहेगा, तो अवश्य इसी रीती से माल डाला जाएगा इन्हें अधिकार है के आकाश को बंद करें, के उनकी भविश्य द्वानी के दिनों में महिना बरसे और उन्हें सब पानी पर अधिकार है के उसे लुहू बनाएं और जब जब चाहें तब तब प्रत्थी पर हर प्रकार की आपत्ती लाएं और जब वे अपनी गवाही दे चुकेंगे, तो वे पशू जो अथा कुंड में से निकलेगा, उनसे लड़कर उन्हें जीतेगा और उन्हें माल डानेगा और उनकी लोथें उस बड़े नगर की चौक में पड़ी रहेगी, जो आत्मिक रीती से सदोम और मिसर कहलाता है, जहां उनका प्रभू भी कुरूस पर चड़ाया गया था और सब लोगों और कुलों और भाशाओं और जातियों में से लोग उनकी लोथें साड़े तीन दिन तक देखते रहेगी, और उनकी लोथें कबर में रखने ना देगी और प्रित्वी के रहने वाले उनके मरने से आनन्दित और मगन होंगे, और एक दूसरे के पास भेट देजिए, क्योंकि इन दोनों भविश्य द्वक्ताओं ने प्रित्वी के रहने वालों को सताया था और साड़े तीन दिन के बाद फर्वेश्वत की ओर से जीवन की आत्मा उनमें पैठ गई, और वे अपने पाउं के बल खड़े हो गए, और उनके देखने वालों पर बड़ा भै चा गया, और उन्हें स्वर्ग से एक बड़ा शब्द सुनाई धिया कि, यहाँ उपर आओ यह सुन, वे बादल पर सवार होकर अपने बैरियों के देखते देखते स्वर्ग पर चढ़ गए, फिर उसी घड़ी एक बड़ा भुई डोल गए, और नगर का दसवा अंश गिर पड़, और उस भुई डोल से साथ हजार मनुष्य मर गए, और शेश तर गए, और मेश्व की महिमा की, दूसरी विपत्ती बीठ चुकी, देखो, तीसरी विपत्ती शीख आने बाली है, और जब सात्वे दूत ने तुरही भूकी, तो सुर्ग में इस विशे के बड़े-बड़े शब्द होने लगे की, जगत का राज्य हमारे प्रभु का, और उसके मसीह क हो गया, और वो युगान युग राज्य करेगा, और चौविसों प्राचीन, जो परमेश्वर के सामने अपने-अपने सिहासन पर बैठे थे, मुहु के बल गिरकर परमेश्वर को दंडवत करते, ये कहने लगे की, ये सरश्वक्ति मान प्रभु परमेश्वर, जो है और जो था, हम तेरा धन्यवात करते हैं, कि तुने अपने बड़ी सामर्त काम में लाकर राची किया, और अन्यजातियों ने क्रोद किया, और तेरा प्रकुप आपड़ा, और वो समय आप हुचा है, कि मरे हों का न्याए किया जाए, और तेरे दास, भविश्च दुपताओं, और पौवत लोगों को, और उन छोटे वड़ा को, जो तेरे नाम से डरते हैं, बड़ा दिया जाए, और प्रत्री के विगारने वाले को नाश किया जाए, और मेश्वर का जो मंदिर स्वर, वो खोला गया, और उसके मंदिर में उसकी वाचा का संदूर इतना है, और बिजलिया, और शर्थ, और गर्चन, और उप्वी ढोर हुए, और बड़े ओले पड़े, अध्याए बारे, फिर स्वर्ग पर एक बड़ा चिन्य दिखाई दिया, अर्थार्थ, एक स्त्री, जो सूर्य ओडे हुए थी, औ चांद उसके पाउं तले था, और उसके सिर पर बारे तारों का मुकुट था, और वो गर्भवती हुई, और चिल्लाती थी, क्योंकि प्रसव की पीड़ा उसे लगी थी, और वो बच्चा जनने की पीड़ा में थी, एक और चिन्य स्वर्ग पर दिखाई दिया, और देखो एक बड़ा लाल अजगर था, जिसके साथ सिर और दस सीम थे, और उसके सिरों पर साथ राज मुकुट थे, और उसकी पूँच में आकाश के तारों की एक तिहाई को खीच कर पृत्वी पर डाल दिया, और वो अजगर उस स्त्री के सामने, जो जच्चा थी, खड़ा हुआ कि जब वो बच्चा जने, तो उसके बच्चे को निगन जाए, और वो बेटा जनी, जो लोहे का टंड लिये हुए, सब जातियों पर राज्य करने पर था, और उसका बच्चा एका एक परमेश्वर के पास, और उसके सिहासन के पास उठा कर पहुचा दिया, और वो उस्त् किंगल को भाग गई, जहां परमेश्वर की ओर से उसके लिए एक जगह तैयार की गई थी, कि वहां वो 1260 दिन तक पाली जाए, फिर स्वर्ग पर लड़ाई, मेकाईल और उसके स्वर्ग दूद अजगर से लड़ने को निकले, और अजगर और उसके दूद उससे लड़े परंतु प्रबल न होए, और स्वर्ग में उनके लिए फिर जगह न रही, और वो बड़ा अजगर अर्थार्थ, वही पुराना साप जो इबलीस और शैतान कहलाता है, और सारे संसार का फर्माने वाला है, प्रित्वी पर गिरा दिया गया, और उसके दूद उसके साथ गि पर दिये गे, फिर मैंने स्वर्ग पर से ये बड़ा शब्द आते हुए सुना कि, अब हमारे परवेश्वर का उत्थार्थ, और सामर्थ, और राज्ज, और उसके मसीह का अधिकार पगट हुआ है, क्योंकि हमारे भाईयों पर दोश लगाने वाला, जो रात दिन हमारे प देवने के लोहू के कारण, और अपनी कवाही के बचन के कारण, उस पर जयवंत हुए, और उन्होंने अपने प्राणों को प्रियन ना जाना, यहां तक कि मृत्यों भी सहली, इस कारण, ये स्वर्गों और उन्मे के रहने वालों मगन हो, ये प्रित्वी और समुत्र, के साथ तुमारे पास उतर आया है, क्योंकि जानता है कि उसका थोड़ा ही समय और बाकी है। उस जगे पहुच जाए, जहां वो एक समय और समयों और आधे समय तक पाली जाए। और साप ने उस स्थ्री के पीछे अपने मुह से नदी की नई पानी बहाया, के उसे इस नदी से बहा दे। परंतु प्रिथ्वी ने उस स्थ्री की सहयता की और अपना मुह खोल कर उस नदी को जो अजगर ने अपने मुह से बहाई थी पी लिया। और अजगर स्थ्री पर रोधित हुआ और उसकी शेश संतान से जो परमेश्वर की आज्याओं को मानते और यिशू की कवाही देने पर स्थिर है लड़ने को गया और वो समुद्र के बालू पर जा खड़ा हुआ। अध्याए तेरे और मैंने एक पशू को समुद्र में से निकलते हुए देखा जिसके दस सीग और साथ सिर थे और उसके सीगों पर दस राज मुकुट और उसके सिरों पर निंदा के नाम लिखे दुए थे और जो पशू मैंने देखा वो जीते की नई था और उसके पां भालू के से और मुँ सीह का सा था और उस अजगर ने अपनी सामर्थ और अपना सिहसन और बड़ा अधिकार उसे दे दिया। और मैंने उसके सिरों में से एक पर ऐसा भारी खाव लगा दिखा। मानों वो मरने पर है फिर उसका प्रान खा तक खाव अच्छा हो गया। और सारी प्रत्वी के लोग उस पशू के पीछे पीछे अचंभा करते हुए चले। और उन्होंने अजगर की पूजा की क्योंकि उसने पशू को अपना अधिकार दे दिया था। और ये कहकर पशू की पूजा की कि इस पशू के समान कौन है, कौन उससे लड़ सकता है। और बड़े बोल बोलने और निंदा करने के लिए उसे एक मुह दिया गया। और उसे 42 महिने तक काम करने का अधिकार दिया गया। और उसने परमेश्वर की निंदा करने के लिए मुह खोला कि उसके नाम और उसके तम्रू अर्थार्थ स्वर्ग के रहने वालों की निंदा करे। और उसे ये अधिकार दिया गया के पवित्र लोगों से लड़े और उन पर जये पाए। और उसे हर एक कुल और लोग और भाशा और जाती पर अधिकार दिया गया। और पृत्वी के वे सब रहने वाले जिनके नाम उस मेमने की जीवन की पुस्तक में लिखे नहीं गए। जो जगत की उत्पत्ती के समय से घात हुआ है उस पशु की पूजा करेंगे। जिसके कान हूं वो सुनें। जिसको कैद में पढ़ना है वो कैद में पढ़ेगा। जो तलवार से मारेगा अवश्य है कि वो तलवार से मारा जाएगा। पवित्र लोगों का धीरज और इश्वास इसी में है। फिर मैंने एक और पशु को पृत्वी में से निकलते हुए देखा। उसके मेमने के से दो सींग थे। और वो अजगर की नई बोलता था। और ये उस पहले पशु का सारा अधिकार उसके सामने काम में लाता था। और पृत्वी और उसके रहने वालों से उस पहले पशु की जिसका प्रान घातक घाव अच्छा हो गया था। पूजा करता था और वो बड़े बड़े चिन दिखाता था। यहां तक की मनुष्यों के सामने स्वर्ग से पृत्वी पर आग बरसा देता था। और उन चिन्हों के कारण जिन्हें उस पशु के सामने दिखाने का अधिकार उसे दिया गया था। वो पृत्वी के रहने वालों को इस प्रकार भरमाता था के पृत्वी के रहने वालों से कहता था के जिस पशु के तलवार लगी थी वह जी गया है उसकी मूरत बनाओ। और उसे उस पशू की मूरत में प्राण डालने का अधिकार दिया गया, कि पशू की मूरत बोलने लगे, और जितने लोग उस पशू की मूरत की पूजा ना करें, उन्हें मरवा डाले, और उसने छोटे बड़े धनी, कंगाल, स्वतंत्र, दास, सबके दहिने हाथ या उनके माथे पर एक-एक छाप करा दि, कि उसको छोड़ जिस पर छाप अर्थार्थ उस पशू का नाम या उसके नाम का अंक हो, और कोई लेन देन ना कर सकी, ज्यान इसी में है, जिसे बुद्धी हो, वहाई इस पशू का अंक जोड ले, क्योंकि ही, वह मनुष्य का अंक है, और उसका अंक छैसो छियासट है, अध्याए चौदा, फिर मैंने दृष्टी की, और देखो, वो मेमना सियोन पहाड पर खड़ा है, और उसके साथ एक लाख चौवालिस हजार जन हैं, जिनके माथे पर उसका और उसके पिता का नाम लिखा हुआ है, और स्वर्ग से मुझे एक ऐसा शब्द सुने है, जो जल की बहुत धाराओं और बड़े गर्जन का सा शब्द था, जो शब्द मैंने सुना, वो ऐसा था, मानो वीड़ा बजाने वाले वीड़ा बजाते हूं, और वे सिहासन के सामने और चारों प्राणियों और प्राचीनों के सामने, मानो एक नया गीत गा रहे थे, और उन एक लाख चौवालिस हजार जनों को छोड़, जो प्रित्वी पर से मोड लिये गए थे, कोई वो गीत ना सीख सकता था, ये वे हैं, जो स्त्रियों के साथ अशुध नहीं हुए, पर कुवारे हैं, ये वे ही हैं, कि जहां कहीं मेमना जाता है, वे उसके पीछे हो लेते हैं, ये तो परमेश्वर के निमित पहले फल होने के लिए मनुश्यों में से मोल लिये गए हैं, उनके मुँ से कभी जूट ना निकला था, वे निर्दोश हैं, फिर मैंने एक और स्वर्ग दूद को आकाश के बीच में उरते हुए देखा, जिसके पास प्रित्वी पर के रहने वालों की हर एक जाती और कुल और भाशा और लोगों को सुनाने के लिए सनातन सू समाचार था, उसने बड़े शब्द से कहा, पर मेश्वर से डरो और उसकी महिमा करो क्यूंकि उसके न्याय करने का समय आ पहुचा है, और उसका भजन करो जिसने स्वर्ग और प्रित्वी और समुद्र और जल के सोते बनाए, फिर इनके बाद एक और स्वर्ग दूद बड़े शब्द से ये कहता हुआ आया के, फिर इनके बाद एक और स्वर्ग दूद बड़े शब्द से ये कहता हुआ आया के, जो कोई उस पसु और उसकी मुरत का पुजा करे और अपने माथे या अपने हाथ पर उसकी छाप ले, तो वह परमिश्वर के प्रपो की नीजी मंदिरा जो उसके क्रोध के कटोरे में डाली गई है, पिएगा, और पवित्र शर्ग दित्तों के सामने और मेमने के सामने आख और गंधर की पीड़ा में पड़ेगा, और उनकी पीड़ा का धुआ युगर्न युग उठता रहेगा, और जो उसके नाम की छाप लेते हैं उनको राद दिन चैना मिलेगा पवित्र लोगों का धीरच इसी में है जो परमेश्वर की आज्याओं को मानते और येशु पर विश्वास रखते है और मैंने सुर्ख से ये शब्द सुला की लिख जो मुर्दे प्रभू में मरते हैं वे अब से धन्य है आत्मा कहता है हाँ क्योंकि वे अपने परिश्रमों से विश्राम पाएंगे और उनके कार उनके साथ हो लेते हैं और मैंने दृष्टी की और देखो एक उजला बादल है और उस बादल पर मनश्य के पुत्र सरीखा कोई बैठा है जिसके से पर सोने का मुकुट और हाथ में चोखा हंसुआ है फिर एक और स्वर्ग दूत ने मंदिर में से निकल कर उस से जो बादल पर बैठा था बड़े शब्द से पुकार कर कहा कि अपना हंसुआ लगा कर लवनी कर क्यूंकि लवने का समय आ पहुचा है इसलिए कि पृत्वी की खेती पक चुकी है सो जो बादल पर बैठा था उसने पृत्वी पर अपना हंसुआ लगाया और पृत्वी की लवनी की गई फिर एक और स्वर्ग दूत उस मंदिर में से निकला जो स्वर्ग में है और उसके पास भी चोखा हंसुआ था फिर एक और स्वर्ग दूत जिसे आग पर अधिकार था वेदी में से निकला और जिसके पास चोखा हंसुआ था उससे उंचे शब्द से कहा अपना चोखा हंसुआ लगाकर पृत्वी की दाखलता के गुच्छे काट ले क्योंकि उसकी दाख पक चुकी है और उस स्वर्ग दूत ने पृत्वी पर अपना हंसुआ डाला और पृत्वी की दाखलता का फल काट कर अपने परमेश्वर के प्रकोप के बड़े रस के कुंड में टाल दिया और नगर के बाहर उस रस के कुंड में टाख राउंदे गए और रस के कुंड में से इतना लवू निकला की खोडों के लगामों तक पहुचा और सौ कोस तक बह गया अध्याए पंद्रा फिर मैंने स्वर्ग में एक और बड़ा और अध्भुत चिन देखा अर्थात सात स्वर्ग दूत जिनके पास सातों पिछली विपत्तियां थीं क्योंकि उनके हो जाने पर परमेश्वर के प्रकोप का अंत है और मैंने आग से मिले हुए काँच कासा एक समुद्र देखा और जो उस पशुपर और उसकी मूरत पर और उसके नाम के अंक पर जयवंत हुए थे उन्हें उस काँच के समुद्र के निकट परमेश्वर की विणाओं को लिये हुए खड़े देखा और वे परमेश्वर के दास मुसा का गीट और मेंने का गीट गा गा कर कहते थे थे हे सर्वशक्ति मान प्रभू परमेश्वर तेरे कारे बड़े और अग्वत है। हे युग-युग के राजा तेरी चार ठीक और सच्ची है। हे प्रभू कौन तुझसे न डरेगा और तेरे नाग की महिमा न करेगा। क्योंकि ये वर तू ही पवित्र है। और सारी जातियां आका तेरे सामने तन्वत करेगी। क्योंकि तेरे मियाए के काम प्रगट हो गए है। और उसके बाद मैंने देखा कि स्वर्ग में साक्षी के तंबू का मंदिर खोला गया। और वो सातों स्वर्ग दूद जिनके पास सातों विपत्तियां थी। शुद्ध और चमकती हुई मनी पहने हुए छाती पर सुनहले पटके बाधे हुए मंदिर से निकले। और उन चारों प्राणियों में से एक ने उन सात स्वर्ग दूदों को परमेश्वर के जो युगान और युग जीवता है प्रकोप से भरे हुए सात सोने के कटोरे दिये। और परमेश्वर की महिवा और उसकी सामर्थ के कारण मंदिर धूएं से भर गये और जब तक उन सातों स्वर्ग दूदों की सातों विपत्यां समाप्त ना हुई तब तक कोई मंदिर में ना जा सका। अध्याय सोला फिर मैंने मंदिर में किसी को उचे शब्द से उन सातों स्वर्ग दूदों से ये कहते सुना के जाओ परमेश्वर के प्रकोप के सातों कटोरों को प्रित्वी पर उंडेल दो सो पहले ने जाकर अपना कटोरा पृत्वी पर उडेल दिया और उन मनुष्यों के जिन पर पशु की जाब थी और जो उस मूरख की पुजा करते थे एक प्रकार का बुरा और दुखदाई फोड़ा निकला दूसरे ने अपना कटोरा समुद्र पर उडेल दिया और वो मरे हुए कासा लोहू बन गए और समुद्र में का हर एक जीवधारी मर गए और तीसरे ने अपना कटोरा लगियों और पानी के स्रोतों पर उडेल दिया और वे लोहू बन गए और मैंने पानी के स्वरधूत को य हे पवित्र जो है जो था तू न्याई है और तू ने ये न्याई दिया क्योंकि उन्होंने पवित्र लोगों और भविश्य द्रक्ताओं का लोहू बहाया था और तू ने उन्हें लोहू बिलाया क्योंकि वे इसी योग्य है फिर मैंने वेदी से ये शब्द सुना के हाँ है सर्वशक्ति मान प्रभू परमेश्वर तेरे निर्णे ठीक और सच्चे है चौथे ने अपना का टोरा सूर्यपनुडेल दिया और उसे मनुष्यों को आग से जुलसा देने का अधिकार दिया गया और मनुष्य बड़ी तपन से चुलस गए और परमेश्वर के नाम की जिसे इन विपत्तियों पर अधिकार है निंदा की और उसकी महिमा करने के लिए मन ना प्याए पांच्वे ने अपना का टोरा उस पश्यू के सिंगासन पर मुडेल दिया और उसके राज्ये पर अंधिरा चा गया और लोग पीड़ा के मारे अपनी अपनी जीब जबाने दगे और अपनी पीड़ाओं और पोड़ों के कारण स्वर्ग के परमेश्वर की निंदा की और अपने अपने कामों से मन ना प्याए छटवे ने अपना कटूरा बड़ी नदी फुराद पर अडेल और उसका पानी सूख गया कि पूर्व दिशा के राजाओं के लिए मार्ग तयार हो जाए और मैंने उस अजगर के मूँ से और उस पशू के मूँ से और उस जूठे भविश्य दुक्ता के मूँ से तीन अशुध आत्माओं को मेड़कों के रूप से निकलते देखा ये चिन दिखाने वाली दुष्टात्मा है जो सारे संसार के राजाओं के पास निकल कर इसलिए जाती हैं कि उन्हें सर्व शक्ती मान पर मेश्वर के उस बड़े दिन के लड़ाई के लिए इकठा करें देख मैं चोर की नाई आता हूँ धन्य वो है जो जागता रहता है और अपने वस्द की चौकसी करता है कि नंगा न फिरे और लोग उसका नंगापन न देखें और उन्होंने उनको उस जगा इकठा किया जो इवरानी में हर मगीदोन कहलाता है सात्वे ने अपना कटोरा हवा पर उंडेल दिया और मंदिर के सिहासन से ये बड़ा शब्द हुआ कि हो चुका फिर पिजलिया और शब्द और करजन हुए और एक ऐसा बड़ा भई डोल हुआ कि जबसे मनश्य की उत्पत्ती प्रिछी पर हुई तबसे ऐसा बड़ा भई डोल कभी न हुआ था और उस बड़े नगर के टीम तुकडे हो गए और जाती जाती के नगर किर पड़े और बड़े बावुल का स्मरण परमेश्वर के यहां हुआ कि वो अपने क्रोध की जल जला हट की मधिराउ से पिलाए और हर एक तापू अपनी जगे से टल गए और पहाडों का पता न चाए और आकाश से मनुष्यों पर मन मन भर के बड़े ओले गिरे और इसलिए ये विपत्ती बहुत ही भारी थी लोगों ने ओलों की विपत्ती के कारण परमेश्वर की निंदा की अध्याए सत्रा जिन साथ स्वर्ग दूतों के पास वे साथ कटोरे थे उन में से एक ने आकर मुझसे यह कहा कि इधरा मैं तुझे उस बड़ी विश्या का दंड दिखाऊं जो बहुत से पानियों पर बैठी है जिसके साथ प्रित्वी के राजाओं ने व्यभीचार किया और प्रित्वी के रहने वाले उसके व्यभीचार की मदिरा से मतवाले हो गए थे तब वो मुझे आत्मा के जंगल को ले गया और मैंने किर्मजी रंग के पशू पर जो निंदा के नामों से छिपा हुआ था और जिसके साथ सिर और दस सींग थे एक स्त्री को बैठे हुए देखा ये स्त्री बैंजनी और किर्मजी कपड़े पहने थी और सोने और बहुमोल मनियों और मोतियों से सजी हुई थी और उसके हाथ में एक सोने का कटोरा था जो घ्रणित वस्तूओं से और उसके व्यभीचार की अशुद्ध वस्तूओं से भरा हुआ था और उसके माथे पर ये नाम लिखा था बेद बड़ा बाबुल प्रत्वी की वैशाओं और ग्रणित वस्तूओं की माता और मैंने उस स्त्री को पवित्र लोगों के लोहू और येशू के गवाहूं के लोहू पीने से मतवाली देखा और उसे देखकर मैं चकित हो गया उस स्वर्ग दोत ने मुझसे कहा जो पशूद तूने देखा है ये पहले तो था पर अब नहीं है और अथा कुंड से निकल कर विनाश में पड़ेगा और प्रत्वी के रहने वाले जिनके नाम जगत की उत्पत्ती के समय से जीवन की पुस्तक में लिखे नहीं गए इस पशू की ये दशा देखकर की पहले था और अब नहीं और फिर आजाएगा अचंभा करेंगे उस बुद्धी के लिए जिसमें ग्यान है यही अफसर है वे सातों सिर पहाड हैं जिन पर वो इस तरी बैटी है और वे सात राजा भी हैं पांच तो हो चुके हैं और एक अभी है और एक अब तक आया नहीं और जब आएगा तो कुछ समय तक उसका रहना भी अवश्य है और जो पशू पहले था और अब नहीं वो आप आठवा है और उन सातों में से उत्पन हुआ और विनाश में पढ़ेगा और जो दस सींग तुने देखे वे दस राजा हैं जिनोंने अब तक राज्य नहीं पाया पर उस पशू के साथ घड़ी भर के लिए राजाओं का असा अधिकार पाएंगे ये सब एकमन होंगे और वे अपनी अपनी सामत और अधिकार उस पशू को दे देंगे ये मेमने से लड़ेंगे और मेमना उन पर जैपाएगा क्योंकि वो प्रभू का प्रभू और राजाओं का राजा है और जो बुलाए हुए और चुने हुए और विश्वासी उसके साथ हैं वे भी जैपाएंगे फिर उसने मुझसे कहा के जो पानी तुने देखे जिन पर विश्या बैटी है वे लोग और भीर और जातियों और भाशाएं हैं और जो दस सीन तुने देखे वे और पशू सवेश्या से बैर रखेंगे और उसे लाचार और नंगी कर देंगे और उसका मांस खा जाएंगे और उसे आतने जला देंगे क्योंकि परमेश्वर उनके मन में ये डालेगा कि वे उसकी मन्सा पूरी करें और जब तक परमेश्वर के वचन पूरे ना हो लें, तब तक एक मन होकर अपना अपना राज्य पशु को दे दें और वो इस्त्री जिसे तूने देखा है, वो बड़ा नगर है, जो प्रित्वी के राजाओं पर राज्य करता है अध्याए अठारा इसके बाद मैंने एक स्वर्ग दूद को स्वर्ग से उतरते देखा गिर गया, बड़ा बाबुर गिर गया है, और दुष्टा आत्माओं का निवास और हर एक शुद्धा आत्मा का अट्दा हो गया क्योंकि उसके व्यविचार के भयानक मद्या के कारण सब चातियां गिर गई है और प्रित्वी के राजाओं ने उसके साथ व्यविचार किया है और प्रित्वी के व्यवपारी उसके सुख विलास की बहुत आयत के कारण धन्वान हुए है फिर मैंने इस स्वर्ग से किसी और का शक्त सुना के हे मेरे लोगो उसमें से निकल आओ के तुम उसके पापों में भागी ना हो और उसकी विपत्तियों में से कोई तुम पर आना पड़े क्योंके उसके पाप स्वर्ग तक पहुँच गए है और उसके अधर्म परमेश्वर को स्मर्ण आये है जैसा उसने तुम्हें दिया है वैसा ही उसको भर दो और उसके कामों के अनुसार उसे दो गुणा भर दो जिस कटोरे में उसने भर दिया था उसी में उसके लिए दो गुणा भर दो जितनी उसने अपनी बढ़ाई की और सुख विलास किया उतनी उसको फीडा और शोक दो क्योंकि वो अपने मनमी कहती है मैं रानी हो बैटी हो विद्वा नहीं और शोक में कभी ना पड़ूंगी हाँ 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 इस कारण एक ही दिन में उस पर विपत्तियां आ पड़ेंगी अर्थात, मृत्यू और शोक और अकाल और वो आग में फस्म कर दी जाएंगी क्योंकि उसका नियाई प्रभू परमेश्वर शक्तिमान है और प्रित्वे के राजा जिन्होंने उसके साथ बहविचार और सुक विलास किया जब उसके जलने का धुआ देखेंगे तो उसके लिए रोएंगे और च्छाती पीटेंगे और उसकी पुगला के दर के मारे दूर खड़े होकर कहेंगे ए बड़े नगर भाबुल ए दूर नगर हाए हाए गड़ी ही पर में तुझे तंड मिल गया है और प्रित्वी के व्योपारी उसके लिए रोएंगे और कल पेंगे क्योंकि अब कोई उनका बाल बोल न लेगा पर्थाच, सोना, चांदी, रत, मोती और मलमल और बैंजनी और रेश्मी और किर्विजी कपड़े और हर प्रकार का सुगंदित काच और हाती दान की हर प्रकार की वस्तुएं और बहुबोल काच और पीतल, पुर्लोहे और संग्मर्मर के सब भाति के पात्र और दार्ची, मसाले, धूब, इत्र लोबान मदिरा, तेल, नैदा, गेहूं गाए, बैल, फेल, बक्रियां ठोडे, रच, और दास, और मनुश्यों के प्रान अब तेरे मन भावने बल तेरे पास से जाते रहे और सौदिष्ट और भड़कीली वस्तुएं तुछ से दूर हुई है और वे फिरकदा पीना मिलेगी इन वस्तुएं के व्योबारी जो उसके द्वारा धन्वान हो गए थे उसकी पीडा के डर के मारे दूर खड़े हुँगे और रोते और कलपते हुए कहेंगे हाए, हाए, ये बड़ा नगर जो मलमल और पैजनी और किर्विजी कपड़े पहने था और सोने और नत्रों आर्भोतियों से सजा था गड़ी ही भर में उसका ऐसा भारी धन्वान हो गया और हर एक माझी और जलियात्री और मल्ला और जितने समुद्र से कमाते हैं सब दूर खड़े हुए और उसके जलने का धुआ देखते हुए बुकार कर कहेंगे कौन सा नगर इस बड़े नगर के समान है और अपने अपनी सिरों पर धूल डाले और रोते हुए और कलपते हुए चिला चिला कर कहेंगे कि भाय भाय ये बड़ा नगर जिसकी संपस्तिके द्वारा समुत्र के सब जहाद वाले तनी हो गए थे घड़ी ही भर में उचर गया हे इस्वर और हे पवित्र जोगो और प्रेरितो और धविक्षत वक्ता हो उस पर आनन करो क्योंकि परविश्वर ने न्याय करके उससे तुम्हारा पल्टा जिया है फिर एक वलवन्त स्वरगदूत ने बड़ी चक्की के पाट के समान एक पत्थर उठाया और ये कहकर समुद्र में फेंक दिया के बड़ा नगर बाबुल ऐसे ही बड़े बल से किराय जाएगा और फिर कभी उसका पता न मिलेगा और वियुना बजाने बालों और पजदियों और बंसी बजाने बालों और तुरही भूखने बालों का शब्द फिर कभी तुझ में सुनाई न देगा और किसी उत्यम का कोई कारीगर भी फिर कभी तुझ में न मिलेगा और चक्की के चलने का शब्द फिर कभी तुझ में सुनाई न देगा और दिया का उजाला फिर कभी तुझ में न चमकेगा और दूरे और दिर्विन का शब्ध फिर कभी तुझ में सुनाई न देगा क्योंकि तेरे वैबारी पृत्वी के प्रधान थे और तेरे टोने से सब जातियां भर्माई गई थी और भवश्य दुरक्ताओं और पुवित्र लोगों और प्रिट्वे पर सब खात किये रुखों का लगों उसी में पाया गया अध्याए उन्नीस इसके बार मैंने स्वर्ग में मानो बड़ी भीड को उजे शब्द से ये कहते सुना के हलिलुया उत्वार और महिमा और सावत हमारे का में सभीटी है क्योंकि उसके निर्ने सच्छे और ठीक है इसे लिए उसने उस बड़ी वहश्या का जो अपने गभीचार से प्रक्षी को घ्रश्ट करती थी नियाई किया और उसने अपने जाफों के लोगों का पल्टा लिया है फिर दूसरी बार उन्होंने हलेलुया और उसके जलने का धुआ युगानु युग उठता रहेगा और चौवीसों प्राचियों और चारों प्राणियों ने गिरकर परमेश्वर को तंडवत किया जो सिहासन पर बैठा था और कहा और सिहासन में से एक शब्द निकला के है हमारे परहेश्वर से सब जरने वाले दासों क्या छोटे क्या बड़े तुम सब उसकी सुती करो फिर मैंने बड़ी भीर का सा और बहुत जलका सा शब्द और गर्जनों का सा बड़ा शब्द सुना हलिलूया इसलिए कि जब हुँ हमारा परमेश्वर सर्वशक्ती मार राज्य करता है आओ तब आनदित और नहर्प हो और उसकी सुती करें क्योंकि मेंने का दिहा हो जा और उसकी पत्री ने अपने आपको तयार कर लिया है और उसको शुद्ध और चमकदार महीन मलमल पहनने का अधिकार दिया गया क्योंकि उस महीन मलमल का अर्थ पवित्र लोगों के धर्म के काम है और उसने मुझसे कहा यह लिक की धन्यवे हैं जो मेंने के ब्या के भोज में बुला गये हैं फिर उसने मुझसे कहा ये वचन परमेश्वर के सत्य वचन है और मैं उसको दंडवत करने के लिए उसके पाउं पर गिरा उसने मुझसे कहा देख ऐसा मत कर मैं तेरा और तेरे भाईयों का संगीद आस हूँ जो एश्वर की गवाई देने पर सती रहें परमेश्वर ही को दंडवत कर क्योंकि एश्वर की गवाई भयुशद्वानी की आत्मा है फिर मैंने स्वर्ग को खुला हुआ देखा और देखता हूँ कि एक श्वेत घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो विश्वास योग्ये और सत्य कहलाता है और वो धर्म के साथ न्याए और लड़ाई करता है उसकी आखें आग की जौला है और उसके सिर पर बहुत से राजमुपुट है और उसका एक नाम लिखा है जिसे उसको छोड़ और कोई नहीं जानता और वो लुहु से छिड़का हुआ वस्त्र पहने है और उसका नाम परमेश्वर का वचन है और स्वर्व की सेना श्वेत घोड़े पर सवार और श्वेत और शुद्ध मलमल पहने हुए उसके पीछी पीछे है और जाती जाती को मारने के लिए उसके मुँ से एक चोखी तलवार निकलती है और वो लोहे का राज दंड लिये हुए उन पर राज्य करेगा और वो सर्व शक्ति मान परमेश्वर के भयानक फ्रतोग की चल जलाहट की मदीरा के कुंड में डाक रौन देगा और उसके वस्त्र और जांग पर ये नाम लिखा है राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु फिर मैंने एक स्वर्ग दूत को सूर्य पर खड़े हुए देखा और उसने बड़े शब्द से पुकार कर आकाश के बीच में से उड़ने वाले सब पक्षियों से कहा आओ परमेश्वर की बड़ी ब्यारी के लिए इकठे हो जाओ जिससे तुम राजाओं का मास और सरदारों का मास और शक्तीमान पुरुशों का मास और घोडों का और उनके सवारों का मास और क्या स्वतंत्र क्या दास क्या छोटे क्या बड़े सब लोगों का मास खाओ फिर मैंने उस पशू और प्रत्वी के राजाओं और उनकी सेनाओं को उस घोडे के सवार और उसकी सेना से लड़ने के लिए इकठे देगा और वो पशू और उसके साथ वो जूटा भविश्य द्वक्ता पकड़ा गया जिसने उसके सामने ऐसे चन्न दिखाये थे जिनके द्वारा उसने उनको भरमाया जिनोंने उस पशू की चाप ली थी और जो उसकी मूरब की पूजा कर दे थे ये दोनों जीते जी उस आग की जील में जो गंधक से जलती है डाले गए और शेश लोग उस खोड़े के सवार की तलवार से जो उसके मुह से निकलती थी मार डाले गए और सब पक्षी उनके मास से त्रिक्त हो गए अध्याए बीस फिर मैंने एक स्वर्ग दूद को स्वर्ग से उतरते देखा जिसके हाथ में अथाहा कुंड की कुंजी और एक बड़ी जन्जीय थी और उसने उस अजगर अर्थात पुराने सांब जो इबलीस और शैतान है पकड़ कर हजार वर्ष के लिए बाध दिया और उसे अथाहा कुंड में डाल कर बंद कर दी और उस पर महर कर दी के वो हजार वर्ष के पूरे होने तक जाती जाती के लोगों को फिर ना भरमाए इसके बाद अवश्य है के थोड़ी दे के लिए फिर खोला जाए फिर मैंने सिहासन देखे और उन पर लोग बैठ है और उनको न्याय करने का अधिकार दिया गया और उनकी आत्माओं को भी देखा जिनके सिर यिश्यू की गवाही देने और परमेश्वर के वचन के कारण काटे गए थे और जिन्होंने ना उस पशू की और ना उसकी मूरत की पूजा की थी और ना उसकी च्छाप अपने माथे और हाथों पर ली थी वे जीवी थोकर मसीही के साथ हजार वर्ष तक राज्य करते रहे और जब तक ये हजार वर्ष पूरे ना हुए तब तक शीश मरे हुए न जी उठे ये तो पहला मृत को थान है धन्य और पवित्र वो है जो इस पहले पुनुरुद्धान का भागी है ऐसो पर दूसरे मृत्यों का कुछ भी अधिकार नहीं पर वे परमेश्वर और मसीह के याजक होंगे और उसके साथ हजार वर्ष तक राज्य करेंगे और जब हजार वर्ष पूरे हो चुकेंगे तो शैतान कैद से छोड़ दिया जाएगा और उन जातियों को जो प्रित्वी के चारो ओर होगी अर्थात या जूज और माजूज को जिनकी गिंती समुद्र की बालू के बराबर होगी भर्मा कर लड़ाई के लिए इकठे करने को निखलेगा और वे सारी प्रित्वी पर ठैल जाएगी और पवित्र लोगों की चावनी और प्रियत नगर को खेर लेगी और आग स्वर्ग से उतर कर उन्हें भर्सू करेगी और उनका भर्मादे वाला शैटान आग और गंधक की उस झील में जिसमें वो पशू और जूठा भमिशत वक्ता भी होगा डाल दिया जाएगा और रात दिन युगान युग पीना में परते रहे फिर मैंने एक बड़ा श्वीच सिहासन और उसको जो उस पर बैठा हुआ है देखा जिसके सामने से प्रित्वी और आकाश भाब गए और उनकी लिए जगा ना में फिर मैंने छोटे बड़े सब मरे हुओं को सिहासन के सामने खड़े हुए देखा और पुस्तके खोली गए और फिर एक और पुस्तक खोली गए अर्थार्थ जीवन की पुस्तक जैसे उन पुस्तकों में लिखा हुआ था उनके कामों के अनुसार मरे हुओं का न्याय किया गया और समुद्र ने उन मरे हुओं को जो उसमें थे दे दिया और मृत्यू और अधो लोग ने उन मरे हुऊं को जो उनमें थे दे दिया उनमें से हर एक के कामों के अनुसार उनका ज्याय किया गए और मृत्यू और अधो लोग भी आग की जील में डाले गए ये आग की जील तो दूसरी मृत्यू है और जिस किसी का नाम जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ नाम इसी वो आग की जील में डाला गया अध्याए 21 फिर मैंने नए आकाश और नई पृत्वी को देखा क्योंकि पहला आकाश और पहली पृत्वी जाती रही थी और समुद्र भी न रहा फिर मैंने पवित्र नगर नए यरुशलेम को स्वर्गपर से परमेश्वर के पास से उतरते देखा और वो उस दुलहम के समान थी जो अपने पती के लिए सिंगार किये हुया फिर मैंने सिहासन में से किसी को ऊचे शब्द से ये कहते हुए सुना के देख परमेश्वर का डेरा मनिश्वों के बीच में है वो उनके साथ डेरा करेगा और वे उसके लोग होंगे और परमेश्वर आप उनके साथ रहेगा और उनका परमेश्वर होगा वो उनकी आँखों से सब आशू पोंच डालेगा और इसके बाद मृत्तू ना रहेगी और ना शोग ना विलाब ना पीड़ा रहेगी पहली बातें जाती रहेगी और जो सिहासन पर बैठा था उसने कहा के देख मैं सब कुछ नया कर देता हूँ फिर उसने कहा के लिख लेगी क्योंकि ये वचन विश्वास के योग्य और सत्य है फिर उसने मुझसे कहा ये बातें पूरी हो गई है मैं अलपा और ओमेटा आदी और अल्धत मैं प्यासे को जीवन के जल के सोति मैंसे सिध मेत बिला होँगा जू जैपाय वही इन वस्थूओं का वारिस होगा और मैं उसका परमेश्वर होँगा और वो मेरा पुत्त्र होगा पर डर्बूकों और अविश्वासियों और घिनोनों और हत्यारों और वेवचारियों और टोनों और मूर्ती पूजकों और सब छूटों का भाग उस छील में मिलेगा जो आग और कंधक से जलती रहती है ये दूसरी मृत्यु है फिर जिन साथ स्वर्गदूतों के पास पिछली विपत्तियों से भरे हुए साथ कटोरे थे उनमें से एक मेरे पास आया और मेरे साथ बात करके कहा इधरा मैं तुझे दुलहन अर्थात मेमने की पत्नी दिखाऊंगा और वो मुझे आत्मा में एक बड़े और उचे पहाड पर ले गया और पवित्र नगर यरुशलेम को स्वर्गपर से परमेश्वर के पास से उतरते दिए परमेश्वर की महिमा उसमें थी और उसकी जोती बहाथ ही बहुमोल पत्थर अर्थार बिल्लोर के समान यशब की नई स्वच्छ थी और उसकी शहर पना बड़ी उची थी और उसके बारा भाटक और भाटकों पर बारा स्वर्गदूद थे और उनपर इस्राइलियों के बारा गोत्रों के नाम निखे थे वे बूर की ओर तीन भाटक उत्तर की ओर तीन भाटक तखिन की ओर तीन भाटक और परश्चिन की ओर तीन भाटक थे और नगर की शहर पना की बारह नेवी थी और उन पर मेमने के बारह प्रेरीतों के बारह नाम लिखे थे और जो मेरे साथ बाते कर रहा था उसके पास नगर और उसके भाटकों और उसकी शहर पना को नापने के लिए एक सोने का गच था और वो नगर चौकोर बसा हुआ था और उसकी लंबाई चौड़ाई के बराबर थी और उसने उस गज से नगर को नापा जो साड़े साथ सौ को उसका निकला उसकी लंबाई और चौड़ाई और उचाई बराबर थी और उसने उसकी शहर पना को मनुश्य के अर्थार्थ स्वर्ग दूद के नाप से नापा तो 144 हाथ निकली और उसकी शहर पना की जुडाई यशब की थी और नगर ऐसे चोखे सोने का था जो स्वच काँच के समान हो और उस नगर की नेवे हर प्रकार के बहुमोल पत्रों से समारी होई थी पहली नेव यशब की थी दूसरी नील मनी की, तीसरी लालडी की, चौथी मरकत की, पाँचवी गोमेदक की छटवी मनिके की, साथवी पीत मनी की, आठवी पेरोज की, नवी पुखराज की दस्वी लहसदिये की, ग्यारवी धुम्रकांत की, बारवी यागूत की, बारहों भाटक, बारह मोधियों के थी एक एक भाटक, एक एक मोधि का बना था, और नगर की सणक सच काज की समार, चोखी सोनी की थी मैंने उस भी कोई मंदिर ना देखा, क्योंकि सर्व शक्ति मान, प्रभू परमेश्वर और मेमना उसका मंदिर है और उस नगर में सूर्य और चांद के उजाले का प्रियोज़त नहीं, क्योंकि परमेश्वर के तेज से उसमें उजाला हो रहा है और मेमना उसका देपक है, और जाती जाती के लोग उसकी जोती में चले फिरेंगे और प्रिथ्वी के राजा अपने अपने तेज का सामान उसमें लाएंगे और उसके फाटक दिन को कभी बंद ना होंगे, और रात वहां ना होगी और लोग जाती जाती के तेज और विभव का सामान उसमें लाएंगे और उसमें कोई अपवित्र वस्तू या घणित काम करने वाला या जूट खा गड़ने वाला किसी रीती से प्रवेश ना करेगा पर केवल वे लोग जिनके नाम मेमने के जीवन की पुस्तक में लिखे है अध्याए 22 फिर उसने मुझे बिल्लौर किसी जलकती हुई जीवन के जलकी एक नदी दिखाई चो परमेश्वर और मेमने के सिहासन से निकल कर उस नगर की सडक के बीचों बीच बहती थी और नदी के इस पार और उस पार जीवन का पेड़ था उसमें बारह प्रकार के प्रलत लिए और वो हर महिने फलता था और उस पेड़ के पत्तों से जाते जाते के लोग जंगे होते थे और फिर स्राप ना होगा और परमेश्वर और मेमने का सिहासन उस नगर में होगा और उसके दास उसकी सेवा करेंगे और उसका मुह देखेंगे और उसका नाम उनके माथों पर लिखा हुआ होगा और फिर रात ना होगी और उन्हें दीपक और सुरिय के उजियाले का प्रयोजन ना होगा क्योंकि प्रभू परमेश्वर उन्हें उजियाला देगा और वे युगान उ-युक राज्य करेंगे फिर उसने मुझसे कहा ये बातें विश्वास के योके और सकते हैं और प्रभु ने जो भविश्य दुख्तवाओं की आत्माओं का परमेश्वर है अपने स्वर्ग दूत को इसलिए धेजा कि अपने दासों को वे बाते जिनका शीग्र पूरा होना अवश्य है दिखाए देख मैं शिग्र आने माला हूँ धन्य है वो जो इस पुस्तख की भविश्य दुआनी की बातें मानता है मैं वही युहन्ना हूँ जो ये बातें सुनता और देखता था और जब मैंने सुना और देखा तो जो सुर्गदूत मुझे ये बातें दिखाता था मैं उसके पाउं पर दंडवत करने के लिए गिर बड़ा और उसने मुझसे कहा पर मेश्वर ही को दंडवत कर फिर उसने मुझसे कहा जो अन्याई करता है वो अन्याई ही करता रहे और जो मलिन है वो मलिन बना रहे और जो धर्मी है वो धर्मी बना रहे और जो पवित्र है वो पवित्र बना रहे देख मैं शिग्र आने वाला हूँ और हर एक के काम के अनुसार बदला देने के लिए प्रतिफल मेरे पास है मैं अलफा और ओमीगा पहिला और पिछला आदी और अंत हूँ धन्य वे हैं जो अपने वस्त्र धो लेते हैं आने का अधिकार मिलेगा और वे ठाटकों से दोकर नगर में पवेश करेंगी पर कुत्ते और टोने और वे पिचारी और त्यारे और मुर्दी पूज़क और हर एक जूत का जाहने वाला और गड़ने वाला बाहर रहेगा मुझे यूशू ने अपने स्वर्ग दूद को इसलिए भेजा कि तुम्हारे आगे कलिसियाओं के विशय में इन बातों की गवाही दे मैं दाउद का मूल और वंश और भोर का चमकपा पहरा हूँ और आत्मा और दुलहिन दोनों कहती है और सुनने वाला भी कहे के और जो फ्यासा वो आए और जो कोई चाहे वो जीवन का जल सेंत मेंद ले मैं हर एक को जो इस पुस्तक की भविश्य द्वानी की बातें सुनता है कवाही देता हूँ कि यदि कोई मनुष्य इन बातों में कुछ बढ़ा है तो परमेश्वर उन विपत्यों को जो इस पुस्तक में लिखी है उस पर बढ़ाएगा और यदि कोई इस पुस्तक की बातों में से कुछ निकाल डाले तो परमेश्वर उस जीवन के पेड़ और पवित्र नगर में से जिसकी चर्चा इस पुस्तक में है उसका भाग निकाल दे जो इन बातों की गवाही देता है वो ये कहता है हाँ मैं शिक्र आने वाला हूँ आमीन आमीन हे प्रभु येशू आ प्रभु येशू का अनुग रहे पवित्र लोगों के साथ रहे आमीन आमीन हे सहुष है जो कि निकक्तवह क्या बातों के से निक्व देक्वां के साथ येशू का बातों के साथ येशू का देंच्वां का येशू आमीन झाल झाल